अपने पार्टनर के साथ सेक्स करते समय अगर आप उसे किस करते हैं तो उसे काफी अच्छा महसूस होता है लेकिन अगर आप सिंपली किसी भी जगह किस करते हो तो आप कभी भी अपने पार्टनर को पूरी तरह से संतोष्ट नहीं कर सकते आईए हम आपको यहां बताते हैं कि अगर आप अपने पार्टनर को पूरी तरह से संतोष्ट करना चाहते हो तो उसके शरीर के इन अंगों पर किस करने से आपको बहुत फाइदा होगा महिलाओं की स्किन बहुत ही संवेदनशील होती है और अगर आप उसके होटों पर और उसके आज़ पास किस करोगे तो उसे बहुत ही ज्यादा मज़ा आएगा लेकिन ध्यान रहे कि आप अपनी दाड़ी को क्लीन शेप कर लें ताके आपके पार्टनर को इरिटेशन ना हो नमबर दू गर्दन पर किस करना गर्दन के पास की स्किन भी बहुत सम्वेदनशील होती है और अगर आप यहां बहुत दीरे से और मज़े से किस करोगे तो आपके पार्टनर को बहुत अच्छा महसूस होगा आप उसके कान के नीचे के हिस्से वाली गर्दन पर कोमलता के साथ किस करेंगे तो उसे बहुत ही ज्यादा संतुष्टी मिलेगी नमबर तीन कान पर किस करना कान भी किस करने के लिए बहुत बढ़िया जगह है अपनी जीब को उसके कान से शुरू करके कान के पिछले हिस्से तक ले जा सकते हैं और फिर देखिए कैसा महसूस होगा क्योंकि सेक्स करते समय यह हिस्सा किस करने के लिए बहुत ही बड़िया माना जाता है और पार्टनर को बिल्कुल रिलैक्स कर देता है स्टन पर किस करने से तो जैसे के महिलाओं किसी और ही दुनिया में परवेश कर जाती है क्योंकि महिलाओं का सबसे ज्यादा सैंस्टिफ हिस्सा स्टन माना जाता है स्टन में भी एक बहुत important हिसा जिसे निपल कहते हैं उसे किस करने से महिलाओं को बहुत सुकून मिलता है यह चाती और कंदों के बीच का हिस्सा होता है जहां किस करने से आपका पार्टनर बहुत अच्छा महसूस करता है शरीर का यह हिस्सा सैंस्टिव तो नहीं होता बलके जब आप यहां किस करते हैं तो पार्टनर को संतुष्टी महसूस होती है अगर आप भी सेक्स करते समय बॉडी के किसी ऐसे अंग के बारे में जानते हैं जहां किस करने से आपके पार्टनर का काफी संतुष्टी मैसूस हो तो प्लीज नीजे कॉमेंट करके हमें बताएं अगर आपको ये वीडियो अची लगी तो प्लीज से लाइक करें और शेयर करें दुनिया बर की वाइरल बात जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें